ये आप जानते हो, मैं जानती हूँ, दुनिया जानती है। अक्टूबर 2023 में जो अटैक्स हुए उसके बाद जो हॉस्टिलिटीज हुई हैं israel hamas में, वो रुकने का नाम ही नहीं ले रही हैं। अब यहाँ ऐसा नहीं है कि ceasefire के अटेम्प्ट्स नहीं हुए हैं, लेकिन ceasefire की विलिंगनेस इन दोनों पार्टीज में बहुत कम है। विल सी टू इट कि क्या ओवर कॉन्फिडेंस है दोनों पार्टीज का। बट बिफोर दैट आप देखो, जब यहाँ hamas ने फेंसिंग को क्रॉस किया, रॉकेट्स को छोड़ा israel की तरफ, israel को ओवरवेलम करने के लिए, फिर फेंसिंग क्रॉस की, म्यूजिक फेस्टिवल पर गए, वहाँ से हॉस्टेजेस लिए। इनको ऐसा लगा, इनकी गलतफहमी थी कि हॉस्टेजेस हमने लेके अब हम वैसे भी गजा में बिठा दी, और गजा तो एनीवेज हमारे ही कंट्रोल है, hamas का ही कंट्रोल है 2005 से, तो अब हमको कुछ नहीं होगा और israel हमारा कुछ ज़्यादा बिगाड़ नहीं सकता क्योंकि इनके हॉस्टेजेस हमारे पास है। लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, israel डिफेंस फोर्स और ज़्यादा एक्टिव हो गई। इन्होंने क्या किया, एरियल अटैक्स किए, ग्राउंड इन्वेजन प्लान कर दिया और पूरा गजा को ऑलमोस्ट खत्म ही कर दिया। अब ऐसा नहीं है बीच में ceasefire का अटेम्प्ट नहीं हुआ है, जस्ट एक महीना कन्फ्लिक्ट जब स्टार्ट हुआ उसके बाद नवंबर में ceasefire का अटेम्प्ट हुआ, एक हफ्ते तक शांति बनी भी रही। दोनों ने ये डिसाइड किया कि भैया जो hamas में, hamas के पास इजरायली हॉस्टेजेस हैं, लोग हैं, वो ये कुछ हद तक रिलीज करेंगे और कुछ हद तक जो फलस्तीनियन लोगों को अरेस्ट कर रखा है israel ने वो कुछ हद तक वहाँ गजा की तरफ रिलीज करेंगे। तो ऐसे करके इन्होंने आपस में कुछ मांडवाली करने की कोशिश की, बट अगेन इनकी फितरत है, दोनों ने एक दूसरे पर ब्लेम डाला बाद में कि इन्होंने ceasefire वो किए, स्टॉप किए, and that's why the conflict again started. अब यहाँ हो क्या रहा है, देखो यूएस एक ऐसा फैक्टर है जो हमेशा से अभी चाह रहा है कि पीस हो जाए एटलीस्ट। क्यों? क्योंकि यूएस खुद थक गया है। जो बाइडन एटलीस्ट अपने जाने से पहले ये तो सोचेंगे ना, भैया मैं क्या लेगेसी छोड़ के जा रहा हूँ, मुझे लोग जेनोसाइड जो बुलाएंगे कि मैंने israel का इतना साथ दिया और इतना सब कुछ हो गया, तो समहाउ इज विलिंग कि कैसे भी करके ceasefire हो जाए। दैट्स वाई एंटनी ब्लिंकन को भेजते हैं अभी रिसेंट टाइम पीरियड में, और ये ब्लिंकन ना जाते हैं इजिप्ट में और कतर में, और ये जाके इनसे बात करते हैं। कतर आपको पता ही है, hamas के मेजोरिटी जो एलिट लीडर्स हैं वो यहीं बैठते हैं, यहीं से अटैक्स के सारे वो देते हैं, है ना, खुद तो एसी में बैठेंगे, दूसरों को ऑर्डर्स देंगे। और यहाँ इजिप्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर है। यही इजिप्ट की जो रफा क्रॉसिंग है यहाँ इस तरफ, यहीं से सिनाई पेनिनसुला से सारे टनल्स वनल से ये सारी चीज़ें आई थी, जिसके थ्रू एक्चुअली गजा यहाँ इतना बड़ा इन्वेजन प्लान कर पाया था। तो ये जो स्मगलिंग होती है यहाँ इस तरफ, जो गजा को एक तरीके से यहाँ पर वो करती है, फूड फ्यूल सारी सप्लाईज यहीं से मिलती है, ये तो इजिप्ट ही इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर। तो ये मिले जाकर इन्होंने बात बात की और इन्होंने इतना तक बोल दिया कि देखो israel अग्रीड है, इसके लिए hamas अग्रीड हो जाए, लेकिन फिर भी hamas ज़्यादा कुछ विलिंग दिखाई नहीं दिया ना। Why it was not that willing, क्यों ceasefire बार बार रुक रहा है, क्या इस पर India के इंप्लीकेशंस है, क्या मिडिल ईस्ट पर ब्रॉडर इंप्लीकेशंस है, will see to it, all of that will see. But before that एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आपके लिए, Unacademy is not just online, it is offline also. हमारी जो फाउंडेशन बैच है वो चलती है इंग्लिश में, करोल बाग में, करोल बाग में, हिंदी मीडियम में मुखर्जी नगर में बैचेस चल रही हैं विथ अ हैवी डिस्काउंट। आप देख ही रहे हो, दोनों की डेट्स बहुत क्लोज हैं बाय द वे. और Prayagraj में हिंदी और इंग्लिश मीडियम में बैच चल रही है, अगर दिल्ली नहीं आ सकते तो Prayagraj से भी पढ़ सकते हो।
एक्चुअली आइडिया ये है कि आपको बेसिक से लेकर एडवांस तक सारी चीज़ें क्लियर कराई जाए, along with with that current affairs का पोर्शन उसी के साथ हो जाए। Test Series, क्योंकि practice can make or break your preparation, practice बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो फुल लेंथ और सेक्शनल दोनों के आपको मॉक्स प्रोवाइड करेंगे, प्री और मेंस दोनों के लिए। और इसके साथ साथ आपके लिए एसे और CSAT की तैयारी भी की जाएगी, कराई जाएगी, बिकॉज वो एक डिसाइडिंग फैक्टर होता है CSAT प्रीलिम्स के लिए और एसे मेंस के लिए। सो दैट्स देयर। इन सारी चीज़ों के लिए इंक्वायरी करनी है तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक है, तो उसमें आप क्लिक कर सकते हो या फिर सेंटर भी विजिट कर सकते हो एनी टाइम काउंसलिंग वगैरह के लिए। तो आप सेंटर विजिट करोगे तो और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, not just of these courses, overall of preparation. इसके साथ साथ ऐप है, ऐप डाउनलोड कर सकते हो, अगेन जिसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है, कि ऐप से आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। जितना भी कंटेंट मिलता है फ्री में, करंट अफेयर्स से रिलेटेड चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें ऐप पर मिल जाती हैं, तो अगेन ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो। नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड. तो यूएस का रोल बहुत ज़्यादा क्रूशल है। यूएस विलिंग है कि भैया कैसे भी करके यहाँ पर पीस आ जाए, और वॉशिंगटन अपने इस लेवरेज को israel के साथ जो मिलिट्री असिस्टेंस है उसमें यूज़ भी करने की कोशिश कर रहा है। पास्ट में जो ceasefire के अटेम्प्ट्स हुए आप देख ही रहे हो, नवंबर का मैंने आपको बता ही दिया, टेम्परेरी सक्सेस था। जून में दोबारा एक कोशिश हुई थी लेकिन नेगोशिएशंस फेल हो गए थे। मार्च जून दोनों मंथ्स में ये नेगोशिएशंस चल रही थी, लेकिन अगेन hamas क्या चाहता है और israel जो चाहता है, दोनों चीज़ें बहुत डिफरेंट है, बहुत अलग है। और उसके बाद कंटिन्यूसली जो टॉक्स हैं वो अनसक्सेसफुल ही रही हैं। अब दिक्कत क्या है, देखो देखो अभी का जो प्लान है इसको ब्रिजिंग टॉक्स बोला जा रहा है। जब एंटनी ब्लिंकन विजिट किए तो इन्होंने कहा कि ये ब्रिजिंग टॉक्स है, दोनों पार्टीज के बीच में जो डिस्प्यूट है उसको सॉल्व कराया जाएगा। कैसे सॉल्व कराया जाएगा भैया? इन्होंने बोला कि सबसे पहले होस्टेजेस एक्सचेंज होंगे, जो लिमिटेड होस्टेजेस हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, उनको दोनों साइड से यहाँ पर एक्सचेंज किया जाएगा, इजरायली होस्टेजेस पर्टिकुलरली। और उसके बाद क्या होगा, विड्रॉल का प्लान आएगा, israel विड्रॉ करेगा यहाँ पर अपनी ट्रूप्स गजा से, सेकेंड स्टेज में इसकी मॉनिटरिंग होगी। उसके बाद क्या होगा कि जो सिविलियंस डिस्प्लेस हुए वॉर की वजह, क्योंकि बहुत सारे सिविलियंस डिस्प्लेस हुए, उनको हम बिठाएंगे दोबारा से और फिर लॉन्ग टर्म नेगोशिएशंस चलेंगे। तो ये यहाँ पर प्लान रहा है। लेकिन यहाँ क्या होता है, बेंजामिन नेतन्याहू अपना लेवरेज यूज करके और यूएस अपने पापा से बात बात करके दो ऐसी जगहें यहाँ पर इंक्लूड करवा देते हैं जो बोन ऑफ कंटेंशन बन जाती है। देखो पिछली बार जब ये नेगोशिएशन का प्लान चल रहा था तब नेतन्याहू ने क्या कहा था ceasefire के टाइम पर जब वॉर चल ही रहा था कि देखो जो भी गजा में नॉर्थ से एंटर होगा हम चाहते हैं कि हम उसकी स्क्रीनिंग करें पहले, उसके बाद वो गजा में आए, ताकि ऐसा ना हो कि वो hamas का आदमी हो, आतंकवादी हो और फिर गजा में दोबारा हमारे लिए सिचुएशन प्रॉब्लमेटिक हो, राइट। क्योंकि हम दोबारा गजा में वैसा कुछ नहीं चाहते, ओपन एयर प्रिजन बहुत साल तक बना रहे और फिर ये रॉकेट बना बना के हमारी तरफ भेजते रहे, राइट। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या आती है, बात क्या आती है, यहाँ ये वाला जो एरिया आप देख रहे हो, दिस इज दी गजा का साउथ वाला पार्ट और ये है आपकी रफा क्रॉसिंग। यहाँ पर ये जो कॉरिडोर है इसको फिलाडेल्फी कॉरिडोर बोलते हैं। 1979 से 2005 तक ये israel इस तरफ थी इसमें और इजिप्ट इस तरफ था।
तो ये एक टाइप से बफर जोन यहाँ पर क्रिएट कर रखा था 1979 के जो यहाँ पर अकॉर्ड्स हुए थे इजिप्ट के उसके साथ में। तो ये अच्छे से चल रहा था उस टाइम पर, लेकिन फिर 2005 में क्या होता है, Israeli prime minister Ariel Sharon ये डिसाइड करते हैं कि हमें पूरी गजा पट्टी से ही विड्रॉ करना है, क्योंकि गजा पट्टी में अब रेडिकलाइजेशन बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था। हमास ऑलरेडी 1980s में, लेट 1980s में इस्टेब्लिश करके और यहाँ रेडिकल इस्लाम और टेररिज्म फैला चुका था काफ़ी। तो एरियल शेरॉन ने ये डिसाइड किया कि भैया हम डिसंगेज करते हैं इस पार्ट से, यहाँ गजा का जो भी होगा देखा जाएगा, यहाँ हम ब्लॉकेड लगा देंगे पूरा, यहाँ से सप्लाईज आने नहीं देंगे, चाहे एयर हो, चाहे यहाँ पानी हो, चाहे लैंड हो, और इसको भी ब्लॉक कर देंगे जिससे कि ओपन एयर प्रिजन बन जाएगा, फिर लोग खुद ही परेशान होकर कहीं ना कहीं रेडिकलाइजेशन कम कर देंगे। बट ऐसा हुआ नहीं, हमास यहाँ पर आता है और फिर यहाँ पर ऐसी एक्सटेंसिव टनल्स बनने लग जाती है, राइट। तो ऐसा कुछ होता नहीं है। अब यहाँ पर क्या है, जो israel है वो चाहता है कि फिलाडेल्फी कॉरिडोर इनको हो जाए, ताकि ये जो टनल्स हैं और ये जो पहले जितनी भी स्मगलिंग हुई है, जितना israel का नुकसान हुआ है इस चक्कर में, वो सब दोबारा ना हो। साथ साथ israel ये भी चाहता है कि ये जो नॉर्थ और साउथ गजा के पार्ट्स हैं, इसके बीच में एक थोड़ा सा ऐसा कॉरिडोर हो, इस कॉरिडोर पर भी हमारा एक्सेस हो। ये बेंजामिन नेतन्याहू ने रिसेंट के ceasefire प्लान में बोला कि एक तो फिलाडेल्फी कॉरिडोर और एक ये वाला कॉरिडोर, ये दोनों कॉरिडोर्स हमारे होने चाहिए। अब ये दोनों कॉरिडोर्स ठीक है आपके कर दे, लेकिन हमास इसमें कभी अग्री नहीं करेगा। उनका सर्वाइवल ही इस चीज़ पर डिपेंडेंट है कि यहाँ से उनको सप्लाईज मिले और नॉर्थ और साउथ गजा कनेक्टेड रहे और बीच में israel का प्रेजेंस हो। बीच में israel का प्रेजेंस रहेगा तो आराम से वो कभी भी वो कर सकते हैं। So that's there, that's why यहाँ पर ये पूरी सिचुएशन आ गई है, क्योंकि ये दो कॉरिडोर्स बोन ऑफ कंटेंशन बन गए। अब इतना तो ठीक है, लेकिन क्या चीज़ है जो israel को यहाँ पर जो नेगोशिएशन है उसको लंबा करने के लिए वो कर रही है? क्यों बार बार israel यहाँ पर इन नेगोशिएशंस को लंबा कर देता है और ceasefire की तरफ नहीं आता? देखो, israel के पास, israel जानता है कि यूएस चाहे जो भी बोले फ्रंट पर कि वॉर है और प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन कहीं ना कहीं israel नोज कि उनकी जो लॉबी है यूएस में वो बहुत स्ट्रांग है और ये लॉबी इनको हेल्प करेगी। साथ साथ इनकी जो मिलिट्री पावर है दैट इज एसिमेट्रिकल, इनके पास मिलिट्री के टर्म्स में बहुत ज़्यादा एडवांटेज है compare to Hamas. Of course home made rockets और सोफिस्टिकेटेड टेक्नोलॉजी का कोई मैच है नहीं, सो दे नो दैट. साथ साथ इनको ये भी पता है कि ये अभी जो यहाँ पर हॉस्टेजेस की बात कर रहे हैं, जैसे हमास क्या बोल रहा है, हमास के पास क्या लेवरेज है, हमारे पास 105 हॉस्टेजेस है तुम्हारे, तो तुम्हें नेगोशिएशन में आना पड़ेगा। लेकिन israel धीरे धीरे अब यहाँ पर जब गजा में ज़्यादा अटैक कर रहा है, तब israel को ये रियलाइज हो रहा है कि बहुत सारे हॉस्टेजेस ऑलरेडी मर चुके हैं। अभी रिसेंटली क्या होता है, खान यूनिस में ये वाला एरिया बहुत न्यूज़ में रहा है इस साल, यहाँ छह ऐसे इजरायली हॉस्टेजेस मिले जो हमास के कंट्रोल में थे, और ये आपको इनकी डेड बॉडीज मिली है israel को, और इनके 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 परिजनों से मिलते टाइम भी नेतन्याहू ने यही बोल दिया था कि भैया नहीं, हम ये दो कॉरिडोर्स हैं, इनको हम यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। And Philadelphi corridor in fact is the most important for Israel. तो ये बात है। अब ऐसे ही हमास क्या सोचता है, हमास सोचता है इनके पास हॉस्टेजेस हैं, हमास ये सोच रहा है कि यूएस अब थक गया है वॉर से, तो इसका हम फायदा उठा लें।
Hamas की जो लीडरशिप का चेंज हुआ है israel की वजह से अगेन, ये भी एक मेजर फैक्टर है। अभी hamas का पॉलिटिकल चीफ जो था वो मारा गया तेहरान में। अब जब ये मारा गया तब ये कहा जा रहा था कि israel ने इनको मरवाया है ताकि अब नेगोशिएशन के लिए जो नया बंदा है वो डरा रहे कि देखो भैया आप भी कोऑपरेट करो ceasefire की तरफ, नहीं तो तुम्हें भी ऐसे कहीं ना कहीं टपका देंगे। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि जो नया चीफ बना है याह्या सिनवर, ये और भी ज़्यादा रेडिकल है और इनफ्लेक्सिबल है। ये ऐसा आदमी है जो सीधा सीधा israel को बोल देगा कि ठीक है तुम्हें अगर हमारी टर्म्स पे नेगोशिएट नहीं करना तो लड़ते रहो, keep fighting, we will also keep martyring our people. मतलब इनके लिए तो वो मार्टरिंग है ना वैसे, ऑल्दो दीज आर टेररिस्ट, तो ये प्रॉब्लम है। अब यहाँ पर जो जियोपॉलिटिकल सिचुएशन है वो भी कॉम्प्लिकेट हो रही है, बिकॉज we know कि यहाँ लेबनान में israel के नॉर्थ में हिजबुल्ला है, हिजबुल्ला कंटिन्यूसली israel पर अब रॉकेट्स फायर कर रहा है। अभी आपने देखा होगा आज ही यहाँ पर जो आपकी गोलन हाइट्स है वहाँ पर अटैक्स हुए। So all of this is complicating the situation further, क्योंकि ईरान जो है ये बैठा है तैयार अपना एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस यूज करने के लिए, तेहरान की किलिंग का बदला लेने के लिए, क्योंकि तेहरान में उस टाइम प्रेसिडेंट की स्वेयरिंग इन सेरेमनी चल रही थी जब ये सब हुआ। तो ईरान बैठा है तैयार कि हूतीस को यहाँ पे भड़काएंगे, हिजबुल्ला को यहाँ पे भड़काएंगे लेबनान में। और ये पहले ही बोल चुके हैं कि जब israel हवा में देख रहा होगा ना तब हम ज़मीन से अटैक कर देंगे। मतलब ये दो, दोहरा अटैक प्लान कर रहे हैं, एक हवा वाला भी एक ज़मीन वाला भी। दैट्स अ प्रॉब्लम, क्योंकि अब इससे क्या होगा कि इंस्टेबिलिटी और ज़्यादा बढ़ जाएगी। ऑलरेडी आप देखो हॉस्टिलिटीज़ कितनी ज़्यादा बढ़ गई है, फोर्टी थाउजेंड डेथ्स गजा में ऑलरेडी हो चुके हैं। अब इससे ज़्यादा एक्सपेक्टेड है जब आप रबल मलबा वलबा निकालोगे और डेड बॉडीज़ मिलेंगे। अब अगर ये सिचुएशन और कॉम्प्लिकेट होती है तो पूरे वर्ल्ड के लिए यहाँ से शिप्स की सप्लाई जाना, क्रूड ऑयल के प्राइजेस, उसकी वजह से जो इन्फ्लेशन बढ़ेगा क्रूड ऑयल के प्राइस के बढ़ने की वजह से, जितने कमोडिटीज़ का ट्रांसपोर्ट है, जो हमने India ने सपने देखे थे आई टू यू टू, है ना, India Israel UAE USA, उसके बाद हमने न्यू स्पाइस रूट की बात की थी, India Middle East Europe economic corridor की बात की थी, वो सारे सपने आपको ढहते हुए दिख जाएंगे अगर ये कन्फ्लिक्ट ज़्यादा बढ़ता है। So that's why India should also try कि कहीं ना कहीं यहाँ पर ceasefire में एक, एक नेगोशिएटिंग, नेगोशिएशन ऐसी हो जाए कि ceasefire जैसे तैसे कंप्लीट हो जाए, बिकॉज वॉर किसी के भी बेनिफिट में नहीं रहता। Although of course Hamas is a terrorist organisation, but still जितना अभी प्रॉब्लम हो चुकी है मिडिल ईस्ट में, ट्राई करना चाहिए कि उससे ज़्यादा फिलहाल अभी के टाइम पीरियड पे ना हो। ये था मेरा टेक, बाकी आप बताइएगा। Like share subscribe, thank you people.
Unacademy. Let's crack it.